हेलो एवरीवन वेल्कम तू आल आफ यू तिस अंजुमोर्या और हम लोग यहां पे टीजीटी पीजीटी एल्टी के लिए नया कोर्स हम लोग आज से पढ़ रहे हैं इसके पहले भी हमने बायो मॉलीक्यूल लगपक करा दिया था बात में हम उसको समब भी कर लेंगे बायो का टॉपिक देखेंगे जैसे मैंने आपको कहा था कि मैं एनिमल फिजीजी में सबसे पहले सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ाती हूं इसका रीजन आपको आगे पता चल जाएगा क्योंकि सारे टीचर से स्टार्ट करते हैं डाजिस्टिव सिस्टम से या फिर माना जाता है कि हम इनिमल फिजीजी इसकी शुरुआत डाईजेस्टिव सिस्टम से करते हैं लेकिन हम इसको स्रखुलेटरी सिस्टम से पढ़ाना स्टार्ट करते हैं स्रेकु अणैधरी सिस्टम इसलिए क्योंकि यही से बहुत सारी चीज़े ऐसे लिंक है जो आप डाईजेशन पढ़ें ठीक है तो वहाँ पर आपको यहां से बहुत ज़्यादा है मिलेगी तो आपको अभी क्या करना है आपको हम लोग आज सबसे पहले पढ़ेंगे circulatory system and body fluid देखे इस chapter में हम यह जानने की कोसिस करेंगे कि हमारे circulatory system में क्या क्या आता है हमारा body fluids क्या क्या है जैसे हमारे body fluid में हमारे पास क्या है blood है lymph है ठीक है फिर circulatory system में कौन-कौन से circulatory system होते हैं उसके बाद हमारा heart का क्या main function है heart की anatomy देखेंगे और उसके बाद हम courses करेंगे कि हम जो है पूरा का heart का function बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर हम लोग पढ़ने वाले हैं तो बहुत ही बहुत ही interesting session होने वाला है हम जैसा हमने कहा भी था कि अभी vacancy आई नहीं है लेकिन जैसे vacancy आएगी हम लोग और तेजी से पढ़ना start करेंगे हम लोग अभी से बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगे और मैं आप लोग को काम भी दूंगी बताती रहूंगी कि आपको क्या करना है कैसे पढ़ना है ठीक है बहुत सारे options मेरे पास हैं आप बिल्कुल परिशान नहीं होगेगा आपने हमें जॉइन किया है तो कुछ सोच समझ के जॉइन किया होगा आपको हम पर ट्रस्ट है तो बिल्कुल भी आपको निराशा नहीं मिलेगी तो चलिए हम लोग आज स्टार्ट करते हैं तो इसमें सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ते हैं एक बात आप जान जाएएगा सर्कुलेटरी सिस्टम में हम लोग दो चीज पढ़ते हैं जैसे देखिए अब एक चीज तो आपकी दिमाग में आता होगा कि सर्कुलेटरी सिस्टम किते टाइप का होता है तो पहली चीज तो आप याद रख लिजेगा, there are two types of circulatory system, ठीक है, जो first circulatory system है हमारी body का, first circulatory system, अच्छा, circulatory system का काम क्या है, अभी हम लोग आगे देखेंगे, ठीक, अभी आप tension ने लिजेगा, first circulatory system and second circulatory system, first circulatory system and second circulatory system, देखें, first जो major circulatory system है हमारी body का, वो होता है, वो होता है, that is the blood, blood हमारा first circulatory system, या we can say, इसको हम लोग blood vascular system कहते, क्या कहते है, blood vascular system, blood vascular system, तो पहला circulatory system हमारा क्या है, blood vascular system है, ये याद रखिएगा, ठीक, और दूसरा circulatory system हमारी body में, एक और circulation होता है हमारी body में, जो दूसरे type का fluid होता है, उसको कहते हैं lymph, और lymph का circulation, जिस भी system के द्वारा होता है, उसको हम लोग कहते हैं lymphatic circulation, ठीक है, lymphatic circulatory system, तो आपको बस अभी इतना जानना है, कि हमारी body में किते तरीके का circulatory system है, तो यू विल से कि हमारी body में दो तरीके का circulatory system है, एक है blood circular vascular system, और दूसरा है lymphatic circular circulatory system, ठीक है, आगे हम लोग एक-एक चीज़ पढ़ेंगे और हमें समझ में भी आ जाएगा कि circulatory system का काम क्या है, चलिए, अब हम देखते हैं body fluid क्या है, तो इसको ध्यान से समझने की कोसिस करिएगा, जो body fluid है, ये भी हमारी body में हमने कहा था, दो तरीके के body fluids हैं, एक हम लोग blood के बारे में पढ़ेंगे, और दूसरा हम लोग lymph के बारे में पढ़ेंगे, तो अभी हम आगे चलके देखेंगे blood और lymph में अंतर क्या है, तो इतनी बात अभी आपको समझ में आ जानी चाहिए, आप लोग अपना node भी prepare करते रहिएगा, बहुत ज़्यादा there are two types of circulatory system लिखने की ज़रुत नहीं है, circulatory system दो तरीके का होता है, simple सी बात है, ठीक, और body fluid भी किता है, दो तरीके का होता है, body और blood और lymph, अब चलिए हम start करने वाले हैं, circulatory system में blood vascular system की बात करते हैं, चलिए, start करते हैं हम लोग सबसे पहले, इसको आप देखिए, screenshot ले लिजिए, वैसे मैं screenshot allow करवा दूंगी, आप screenshot भी ले लिजिए, साथ-साथ इतना slow पढ़ा जा रहा है, अब notes भी बना सकते हैं, चलिए, आगे देखते हैं हम लोग, आगे हम लोग पढ़ते हैं, blood vascular system, blood vascular system, system, तो अब हम देखेंगे कि इसमें सबसे पहले क्या है, physiology of blood vascular system, इसकी physiology, इसकी physiology सबसे पहले, physiology of blood vascular system was first discovered by, सबसे पहले आपसे पूछा जाता है कि किसने blood vascular system की physiology को सबसे पहले किसने discovered किया था, तो याद रखेगा, first discovered by sir William Harvey, किसने किया था, William Harvey ने किया था, William Harvey ने किया था, बहुत important है, note कर लीजेगा, question आ सकता है, ठीक, blood vascular system की physiology को सबसे पहले किसने discover किया था, William Harvey ने, और blood vascular system की study को क्या केते हैं, याद रखेगा, study of blood vascular system कहलाता है, angiology, क्या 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 था, angiology, याद रखेगा, angiology कहते हैं, इसलिए, इसलिए father of angiology, father of angiology कहते हैं, father of angiology किसको कहते हैं, William Harvey को कहते हैं, आगे चले हम, अब हमें समझना है कि हमारे पास organ of circulatory system क्या है, ठीक, याद रखेगा, तो हमें पता है कि यहाँ पे ध्यान से देखिए organ of circulatory system क्या है, तो हम जानते हैं कि जो organ of circulatory system है हमारा, organ of circulatory system क्या है, तो पहले इसको समझेए, यह organ of circulatory system हमारा है, hurt, क्या है, hurt, ओके, इतन बात याद रखे, अभी हम हर्ट के बारे में इसकी location और इसका क्या है कैसे है, safe size क्या है ये बात में देखेंगे, अब मैं आपको बता दूँ कि जो हमारा हर्ट होता है या फिर किसी भी vertebrate का जो हर्ट होता है, पहली चीज़ तो आप याद रखेगा, हम लोगों में हम लोगों में हर्ट ventral side है, ventral side का मतलब ये front side है ना, लेकिन invertebrates में हर्ट dorsal side होता है, ये बात याद रखना है आप लोगों को, एक बात हमेशा याद रखेगा कि जो front side आपको दिख रहा है वो क्या है, ventral, जो back side हो क्या है, डॉर्सल, ठीक और ये जो parts, ये वाला side है ये lateral side होता है, क्या होता है lateral side होता है, तो हम लोगों में हर्ट कहां पे, ventraly located है invertebrates में कहां होता है, dorsally located होता है, तो हम vertebrates की अगर बात करें तो हम क्या कहेंगे भाई, ventraly है, कैसा है यह बात तो आपको पता है लेकिन इन्वर्टीब्रेट में डॉर्टोली होता है क्या होता है यहां से भी question पूछा जा सकता है आप इसको ध्यान से समझेगा अब देखे हमारा heart क्या करता है हमारे heart का काम है क्या काम है blood को receive करना पूरी बॉडी से जो अशुद्ध रक्त होता है डी ओक्सिजिनेटेड ब्लड होता है उसको रिशीव करना और पूरी बॉडी को सुद्ध रक्त क्या करना पंप करना ठीक है तो हर्ट का दो काम होता है एक तो ब्लड रिशीव भी करता है और पंप भी करता है तो हर्ट में ए में पाया जाता है चाहे वो फिशेस ओ चाहे एम्फिवियन सो चाहे रेटाईल सो चाहे बटS चाहे मैमल्सो एवरी ओर ओर गैनिजम यविल्ट से एवरी वर्टी ब्रीट अन्हों के पास नेस 요ाई का किवल किसी चैणिë में पाया जाते हैं उसको किते हैं accessory chambers क्या किते हैं accessory chambers या non necessary जो केवल कुछ ही vertebrates में पाया जाता है उसके बारे में में भी हम लोग अभी बात करेंगे तो देखें यहां पर क्या है अगर मैं बात करूं necessary chamber की तो कौन से necessary chamber है जो सब में पाया जाते तो आप ओगे आरिकल जिसको अलिंद कहते हूं और वेंट्रिकल जिसको निले कहते हूं कहते हूं ना अलिंद और निले तो आरिकल और वेंट्रिकल आरिकल को एक और नाम दिया जाता है एट्रियम क्या कहते हैं एट्रियम भी कहते हैं तो देखिए यहां पर क्या है necessary chamber में जैसे मा लीजे मैंने एक hurt बनाने की कोसिस की आप ध्यान से देखिएगा ठीक है आप इस चीज को ध्यान से देखिएगा जैसे मैं एक hurt बना रही हूँ ऐसे करके ये एक hurt हो गया अभी आप tension नहीं लीजेगा ये ऐसे करके ये हमारा एक hurt हो गया ठीक है और जो नीचे दो chamber है इसको हम लोग क्या कहते हैं ventricle कहते है क्या कहते है ventricle अब देखिए ये right aricle ये left aricle ये right ventricle ये left ventricle actually necessary chamber को हमने क्या कर दिया बाट दिया किसमे किसमे auricle और ventricle में एक बात हमेशा याद रखिएगा auricle blood को receive करता है पूरे के पूरे body part से auricle का क्या होता है blood को receive करना और ventricle का का काम होता है blood को pump करना तो पहले ये हम आगे चलेंगे डीटेल में इसको देखेंगे तो आप यहाँ पे कहोगे necessary chamber में भी दो तरीके के chamber है receiving chamber पहला क्या है receiving chamber और दूसरा है pumping chamber क्या है? Pumping chamber. जो blood, एक तो जो blood receive करता है और दूसरा जो blood को pump करता है. तो हम कहेंगे, जो receiving chamber है, उसको हम लोग auricles कह देते हैं, auricles कह देते हैं, या फिर इसी को atria भी कहते हैं. ठीक, और जो pumping chamber है, वो क्या होता है? Ventricles होता है. क्या है? Ventricles है. ठीक, अब हम देखेंगे कि किस में कितना auricle, किस में कितना ventricle होता है. आगे देखते हैं हम लोग, accessory chamber. accessory chamber, पहले तो एक बात समझ लीजिए. accessory chamber generally दो तरीके के होते हैं. note करते रहिएगा, एक को हम लोग कहते हैं, sinus venusus. sinus venusus. और दूसरे को कहते हैं, truncus arteriosus. और भी इसका नाम है, bulbus arteriosus. ठीक है, और भी नाम है, लेकिन अभी बस अब दो नाम याद रखिए. अब याद रखिएगा, कि जो accessory chamber है, ये दो तरीके का है, sinus venusus और truncus arteriosus. कभी एक बात हमेशा याद रखिएगा, कि जो sinus venusus है, ये related to atria, related to auricle, auricle से जुड़ा होता है. ये किस से जुड़ा होता है? auricle से जुड़ा होता है. और जो truncus arteriosus है, related to ventricle, ये जुड़ा होता है, ये जुड़ा होता है ventricle से. related to ventricle, तो आप ये बात याद रखिएगा, कि ये chamber, ये जो accessory chamber है, ये auricle से जुड़ा होता है, और ये accessory chamber, जो है ventricle से जुड़ा होता है. अब जो सबसे important बात है, देखिए मेरे बहुत सारे वीडियो आपको उस पे मिलेंगे, यूट्यूब पे वहाँ पे मैं ये सब जिकर की भी हूँ, ठीक है, और animal kingdom के confusing terms जो एक वीडियो हो, उसमें मैंने ये सब सारी बाते जिकर किया था, और exam में question भी आ गया था, renal portal system से, amniota से, तो बहुत सारी जगों से question आया था, तो इसी तरीके से यहाँ पे आप लोग एकदम attentive होके पढ़ेंगे, और धीरे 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 अभी आप लोग काफी निनों से मेरे वीडियो देखते आ रहे हैं, तो हमारे पढ़ाने की strategy और हमारा language आपको धीरे समझ में आ चुका होगा, ठीक है, तो आप एकदम डरिये नहीं, हम लोग धीरे धीरे क्योंकि आपको पता है कि हमारा जो LT का syllabus है, वो GIC से, समझे है, अगर हम कह सकते हैं, डेर गुना है, GIC का डेर गुना syllabus है, LT का, ठीक है, तो किसी बच्चे ने हम से पूछा था कि मैं माप syllabus कितने दिन में खतम कर देंगे, मैं आपको बता दूं कि मैंने GIC का syllabus 22 से 25 दिन में खतम किया था, 22 से 25 दिन में और एक सिंगल टॉपिक नहीं चूटा था, एक सिंगल टॉपिक नहीं, अभी पूरे फोल्डर पड़े हुए हैं, बाद में उन लोगों के लिए एक स्कीम है, जो मैं पड़ाया है, और जरूरत पड़ने पर हम लोग आगे और अच्छी स्रेटेजी फॉलो कर सकते हैं, जैसे अभी क्या है, हम लोग ऐसे पड़ रहे हैं, लेकिन जब जरूरत पड़ेगी, क्योंकि कल ही फॉर्म आ गया, तो उसके बाद 2-3 मेने हमें मिलेगे एक्जाम में, अगजाम में 2-3 मेने में आपको इस तरीके से पढ़ के तो काम नहीं चलने वाला है, तो हम ऐसा भी नहीं करेंगे कि हम आपको बहुत पर्त पड़ाया, आप एकदम डरियें नहीं, आप हम पेऊज भरोसा करी अगा, हम बहुत फर स्लो पड़ाने की कोशिश नहीं करेंगे तो जिनकी query है कि हम किते दिन में LTE का syllabus खतम कर देंगे तो उनको बस मैं ये कह दूँ कि आपका LTE का exam जब होगा ना उसके 10 दिन 15 दिन पहले syllabus खतम हो जाएगा भले exam आज के 1.5 मेने बाद हो आज के 2 मेने बाद हो आज के 3 मेने बाद हो यह चीज़ मैटर नहीं करती कि आपका exam कब है that that's up to me कि मुझे क्या करना है मैं कैसे syllabus कतम करूंगी आप 100% satisfied होगे क्योंकि मेरे साथ याइसी कि कम से कम 400 बच्चे जुड़े थे और कोई एक सिंगल ऐसा student नहीं है जो unsatisfied है बस एक महिने में जो मैंने बढ़ा है तो आप ऐसा ब मैंने LTE वाले बैच में जो वीडियो मैंने डाला है GIC के ही कुछ वीडियो है तो बस मैंने revision purpose से डाला था क्योंकि बीच में मैंने classes बंद की थी तो इस वज़े से मैंने उसको revision purpose से डाल दिया था कि आपकी जो पढ़ाई है वो रुखनी नहीं चाहिए तो आगे यह क्या कर करना है बस आपने हम पर भरोसा किया है यू डोंट नीड टू स्टड़ी इनी बुक कि आपको कोई बुक पढ़ने की ज़रूत नहीं है आपको बस और बस question solve करने की ज़रूत है और बाद में मैं question practice भी कराऊंगी ठीक है तो आपको और कोई मतलब दुनिया वर की बुक पढ करिए और अच्छा रिवीजन करिए और questions को solve करिए अराम से solve हो जाएंगे सारे question जितने question आने हैं ओके तो आप एकदम परिशान मत होएगा यह सब मेरी उपर है कि मैं उसको कैसे complete करवाती हो चलिए देखिए अब जो questions पूछे जाते हैं कि जो accessory chambers like sinus venusus तो मैं ऐसे लिख द इसके बारे में लिखेगा ठीक इसके बारे में पहला point well developed in well developed in fishes and amphibians fishes और amphibians में यह well developed देखिए अभी इस साल GIC में रेनल पोर्डल सिस्टम पूछा था हमने उसको भी पढ़ाया था ठीक है fishes and amphibians मतलब fishes और amphibians में दोनों होता है sinus venusus भी होता है truncus arteriosus भी होता है फिर दूसरा point reduced in reduced in reptiles reptiles में यह काफे reduced हो जाता है reduced का मतलब undevelop होता है और reptiles में ऐसा माना जाता है कि only sinus venusus पाय जाता है truncus arteriosus नहीं होता है और वो भी reduced होता है और तीसरा point absent in absent in birds and mammals birds and mammals में कोई भी accessory chamber नहीं होता हम लोगों में केवल necessary chambers होते हैं यह आपको समझना होगा ठीक है तो हम लोगों में केवल और केवल क्या होता है necessary chamber होता है तो एक बार आप यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए necessary chamber, accessory chamber, receiving, pumping, okay accessory chamber में sinus venusus और truncus arteriosus है यह related है auricle से यह related है ventricle से sinus venusus और truncus arteriosus का evolutions आप देखेंगे अगर तो यह एक तरीके से हम कह सकते हैं reverse जो है यह evolution नहीं है पहले यह ज़्यादा develop था फिर यह धीरे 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 क्या हो चुका है reduce हो चुका है यहाँ पर बात समझ में आ चुकी है आगे चले तीक है अब हम देखते हैं types of heart कितने तरीके के heart होते हैं आगे हम लोग देखने की कोसिस करते हैं that is the types of heart दिख रहा है चले मैं दूसरा color ले ले रही हूं types of heart heart कितने तरीके का होता है तो अब देखिए heart generally जो है heart and circulation किते तरीके का होता है heart and circulation To different different vertebrates में किते तरीके का heart and circulation होता hai यह दोग देखते पहले देखिए यहाँ पर एक तरीके का circulation होता है जिसको हम केते single circulation क्या करते है single circulation single circulation दूसरे तरीके का circulation होता है जिसको हम कहते है double circulation क्या नाम देते हैं double circulation कहते हैं इसको हम क्या कहते हैं double circulation कहते हैं अभी मैं इसका मतलब सब का मतलब बताऊंगी single circulation और double circulation का मतलब क्या हुआ ठीक है क्या होगा आप देखिए यहाँ पे लिखेगा single circulation का मतलब यह है Blood comes only once in heart ठीक, before pumping मतलब heart में blood किवल एक बार आता है pump करने से पहले जैसे, अभी मैं इसके बारे में बताऊंगे ठीक है, double circulation का मतलब यह है blood comes twice in heart before pumping मतलब pump करने से पहले blood जो है, दो बार heart में आता है ठीक, अब इसको समझेंगे हम लोग आगे इसको हम आगे समझेंगे किसी को अगर हिंदी की problem हो रही है तो हम जब बोल रहे हैं हिंदी बोल भी रहे हैं तो आप उसको लिख सकते हैं अपने दिमाग से ये निकाल दीजें हिंदी इंगलिस वाली समस्या, कुछ नहीं है ओके, single circulation ये जो होता है इसकी example है इसकी example है fishes, कौन? fishes, मचलीयों में मचलीयों में single circulation होता है और heart of fishes heart of fishes जो होता है याद रखेगा ऐसे हर्ट को जहाँ पर कि एक बार ब्लड आता है उसको हम लोग क्यते है 맞ा है Single Circuit Heart चलीए aper confused नहीं हिये ऐसे हर्ट को Single Circuit Heart कहते है Single Circuit Heart Single Circuit Heart कहते है इसका बेस्ट एक्जामपल है Fish's अब ही देखिए पहले हम fishes के बारे में देख लेते हैं तो आप इसको समझ में आ जाएगा अब मैं एक बात बता दूँ आपको देखिए fishes का हर्ट कैसे होता है देखिए fishes का हर्ट होता है एकदम ध्यान से देखिएगा ओके अभी ध्यान से एकदम एकदम ध्यान से समझेए यह है fishes का हर्ट कैसा है यह fishes का हर्ट है आपको यह क्या है तो ध्यान से देखिएगा यहाँ पे यह है body part एकदम अच्छे से समझेए fishes की body parts है और यह है यह है देखिए यह वाला जो chamber दिख रहा है इसको कहेंगे sinus venous sos ठीक है हमने खांथा face में sinus venous sos भी होता है ट्रंकस arteriosus भी होता है ठीक और sinus venous sos किस से जुड़ा होता है आरिकल से तो यह है इसका आरिकल और यह है truncus arteriosos और यह किस से जुड़ा होता है ventricle से तो इसमें तो fyshes का झो हर्ट होता है पहली चीज तो आप यहीं पर लिखलेजेगा टो चैमबर रोता है कितना《othing sound का मतलब एक आरिकल और एक विं takes होता है लेकिन दो एकसेशरी चैमबर भी होते हैं कि यहाँ पर और कौन-कौन से sinus venousus B और truncus arteriosus B इत्ती बात समझ में आगी सबको इत्ती बात समझ में आ चुकी है ओके तो fishes का hurt two chambered hurt होता है एक auricle और एक ventricle और देखिए मैंने कहा था auricle से sinus venousus जुड़ा होता है और ventricle से truncus arteriosus जुड़ा होता है तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे इसको से मिटा रही हूँ दो accessory chamber तो आपको पता ही है दो accessory chamber क्या क्या है आप यहाँ पे लिख लिजिए accessory chamber क्या क्या है sinus venousus और truncus arteriosus भी है यहाँ पे अप देखिए यहाँ पे क्या है आप इस बात को समझने की जड़ा कोशिस करिएगा कि body part से कैसा blood आता है de-oxygenated blood आता है कैसा blood आता है de-oxygenated blood जो de-oxygenated oxygenated blood de-oxygenated blood को हमने short में DOB लिख दिया है ठीक है DOB अच्छा de-oxygenated blood का मतलब क्या होता है जहाँ पे carbon dioxide जादा हो और oxygen कम हो ठीक इसको हम कहते है de-oxygenated blood और oxygenated blood का मतलब शुद रख जिसमें oxygen जादा होता है carbon dioxide कम होता है अब body part से कैसा blood आया भाई de-oxygenated blood आया और ये आ गया heart में अब heart में de-oxygenated blood सबसे पहले sinus venousus में और sinus venousus से कहां गया ये यहां गया यहां से यहां गया और यहां से ventricle फिर ventricle ही कैसा कैसा blood pump कर रहा है de-oxygenated blood ही pump कर रहा है और ये de-oxygenated blood जाता है gills को किसको जाता है भई gills को और gills यहां gills में gases exchange होता क्योंकि gills जो होते है वो respiratory organ है तो वहाँ पे gases exchange होगा तो ये de-oxygenated blood लेके यह oxygenated blood किसको देगा, body part को देगा, तो body part को क्या मिल रहा है, oxygenated blood मिल रहा है, अब इस पूरे के पूरे diagram को आप देखिए, और बताइए कि यहाँ पे blood जो है, before pumping, hurt में कितनी बार आया है, भाई, एक ही बार आया है, यह देखिए, एक ही बार आया है, केवल एक ही बार blood hurt में आ आते हैं आप से, कि बताइए, fishes का hurt कैसा है, तो जो fishes का hurt का shape पूछ देता है आपको, तो fishes का hurt होता है, वो tubular hurt होता है, कैसा होता है tubular hurt, अब आप कहोगे कि कभी-कभी आपको दे दिया tubular hurt किसका होता है, तो tubular देख रहे हो, एक tube जैसा इसका hurt है, है ना, एक line में सब कुछ हुआ है पहले sinus venuses, फिर आरिकल, फिर truncus arteriosus, फिर ventricle, तो एक tube जैसा है, तो इसको हम tubular hurt कहते हैं, चलिए दूसरी चीज क्या है, दूसरी चीज इसके hurt को हम venus hurt भी कहते हैं, और क्या कहते है, fishes के hurt को हम venus hurt भी कहते हैं venus hurt इसको इसलिए कहते है ध्यान से समझे। VAIN, VAIN से آया है VAINUS, अब आपको कि VAIN का मतलब क्या है तो एक बात समझना, VAIN क्या करती है, VAINES hurt को, हर्ट को बलड लेके जाती है, मतलब हर्ट को बलड को लेके जाता है VAIN, और कैसा बलड, de-oxygenated blood de-oxygenated blood कैसा blood माना जाता है? अशुद माना जाता है कैसा माना जाता है? अशुद क्योंकि यहाँ पे carbon dioxide ज़्यादा है oxygen कम है तो आप कोगे vein मतलब अशुद रखत vein में क्या होता है? अशुद बलड होता है और hurt से fish शुद रखते है oxygenated blood कौन लेके आता है artery तो आप कोगे hurt से कौन लेके आता है? आर्टरी लेके आते हैं तो हम veins में अशुद रखता है तो ऐसा माना जाता है कि fishes का hurt fishes का hurt pump करता है only de-oxygenated blood fishes का hurt में कहीं hurt से oxygenated blood का कोई connection ही नहीं है hurt में de-oxygenated blood आया और hurt ने de-oxygenated blood ही pump किया है तो इसलिए इस तरीके के hurt को क्या करते है venus hurt venus hurt का मतलब pumps pumps only de-oxygenated blood ऐसा hurt जो केवल अशुद रखत पंप करता है इसको हम लोग कहते हैं venus hurt कहते हैं चलिए तीसरी चीज़ क्या है fishes के hurt को branchial hurt भी कहते हैं क्या कहते हैं branchial hurt कहते हैं देखे कितने नाम है fishes के hurt को branchial hurt भी कहते हैं तो देखे tubular hurt venus hurt tubular तो इसका shape हो गया venus हमने देखा कि इसके function के basis पे और branchial भी इसके function के basis पे देखेंगे branchial का मतलब है जैसे आप पढ़ते हो क्या कहते हैं C3 cycle C3 cycle में आप उसका नाम क्यों पढ़ा है C3 cycle तो आप कहते हो कि पहला stable complex वहाँ पे तीन कारबन का बनता है इसलिए उसको C3 cycle कहते हैं तो इसी तरीके से कहते हो C4 cycle C4 cycle क्यों नाम पढ़ा क्योंकि पहला complex चार कारबन का बनता है इसलिए इसको C4 cycle कहते हैं इसी तरीके से पहली बार ब्लड किसको मिला भाई, गिल्स को मिला, हर्ट से पहली बार ब्लड किसको मिला है, गिल्स को मिला है, और गिल्स से एक term related होता है, ब्रांचियल, ब्रांचियल टर्म गिल्स से related होता है, इसलिए इसको ब्रांचियल हर्ट भी कहते है, important है, तो यह हमार रहा single circulation, so single circulation कहां पे होता है, fishes में होता है, अब एक बार इसको आप यहां से ध्यान से देख लेजिए, चलिए देखे, हमने circulation क्या बताया है, दो तरीके का होता है, ध्यान से देखे इसको फटा-फट, single circulation और double circulation, single circulation का मतलब है, blood comes only once in heart before pumping, I am not discussing double circulation right now, हम लोग बस के विल single circulation की ब single circuit hurt कहते हैं, क्या कहते हैं, single circuit hurt, for example, fishes, अब fishes के hurt में, दो चैंबर hurt होता है, एक आरिकल और एक वेंटरिकल, और साथी साथ इसमें, दो एक्सेसरी चैंबर भी होते हैं, sinus venousus और truncus arteriuses, अब इसके hurt का single circulation कैसे होता है, मैंने कहा कि देखे, यहां पे क्या होता है, यह है body part, body part से deoxygenated blood आता है, hurt के अंदर, और इसका यह hurt है, hurt में sinus venousus, auricle, truncus arteriuses, और ventricles, अब एक सीध में लगे होते हैं, और इसका shape एक tube जैसा होता है, इसलिए इसको tubular hurt भी कहते हैं, तो hurt में blood किवल एक बार आ रहा है, एक ही बार hurt में blood आ रहा है, इसलिए इसको single circulation कहते हैं, blood सबसे पहले deoxygenated blood सबसे पहले gills को आता है, इसलिए इसको bronchial hurt भी कहते हैं, this is all about the single circulation and single circuit hurt of vices, okay, now come to the second, that is the double circulation, double circulation को discuss करने की ज़रूद है, double circulation क्या है, इसको ध्यान से समझी, एकदम ध्यान से दे, double circulation में हमने कहा कि double circulation क्या है, hurt में blood दो बार आता है, कितनी बार आता है, दो बार आता है, इसको ध्यान से हम लोग देखते हैं, hurt में blood दो बार आता है, ये दो तरीके का होता है, double circulation दो तरीके का होता है, एक होता है incomplete double circulation, कैसा है, incomplete double circulation, ठीक, या फिर इसी को कहते है, mixed double circulation, mixed double circulation और दूसरा है complete double circulation complete double circulation complete double circulation incomplete double circulation या mixed double circulation और complete double circulation देखें पढ़ना पढ़ना अब हम लोग का साथ में लगा रहेगा और जैसा कि मैं आपसे कह रही हूं आपने बहुत अच्छा decision लिया है कि आपने अभी से admission ले लिया है जितने लोग करीब सौ से ज़्यादा बच्चों ने अभी तक admission ले लिया है काफी impressive जो है response है तो मुझे अच्छा लगता है कि आप लोग थोड़ा सा सचेत हो चुके हैं अपने पढ़ाई को लेके और मैं बता रही हूं कि आप विश्वास करिएगा अगर हम साथ पढ़ लिए साथ हम लोग पढ़ लिए ना तो हम लोग एकदम मैं यह तो नहीं कह सकती कि हां हर कोई select हो जाएगा लेकिन maximum लोग अच्छा करेंगे बहुत अच्छा करेंगे क्योंकि हम concept के साथ पढ़ेंगे और आज से ही आपका पूरा काम होना शुरू हो जाना चाहिए सारे काम आपके सगेंडरी होने चाहिए लेकिन आज से ही आपको अपना time table prepare कर लेना है कि हमको यह लगमाली जे डेढ़ घंटे का lecture है अगर आपका ठीक है तो डेढ़ घंटे का lecture देखने और लिखने में आपको 2-5 गंटे लग सकते हैं और उसको आप रिवाइस कर सकते हैं आधे गंटे में और आप अपना एक short note या अच्छा note बहतर note prepare कर सकते हैं और उसके बाद आप questions को भी solve कर सकते हैं मतलब daily आपको पास से गंटे पढ़ाई करना शुरू कर देना होगा और जैसे ही धीरे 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 हम लोग तो इससे speed बढ़ाएंगे और आगे चलके और भी और ऐसा मत डर यह कि बढ़ाएंगे मतलब हम एकदम super fast पढ़ाना शुरू कर देंगे नहीं आपको सब समझ में आएगा आ हम ऐसे सकते हैं कि हम सामने बढ़ाई नहीं कर रहे हैं नहीं तो हमारे class की विच्छों का response जब हम सामने बढ़ाई करते थे तो response अच्छा हुआ करता था बहुत अच्छा हुआ करता लेकीन आप इतना मान के चलिए की आप इतने बड़े को चुके हो कि आप अपना ऑच्छा बुरा भला सब कुछ आपको पता होगा कि हम किस सहरी के से पढ़ाई करनी होगी कितना पढ़ना होगा हम सेलेक्षन के कि मेरी बातों को थोड़ा सा मानने की कोसिस करिएगा क्योंकि मैं बार बार किया रही हूं ना कि 12 साल से पढ़ाते पढ़ाते इतना ज़्यादा कि मुझे बता है कि कैसे आते हैं और उसका रिजल्ट भी सब लोगों को दिख भी रहा है कि कि अगर मैंने बता दिये कि यह टॉपिक आपको करा भी दिये तो वहां से चोटे-चोटे वीडियो से दो-दो-तिन-तिन आ जाते तो अभी भी मैं आश्रम पद्धति के लिए देख सब्सक्राइब करें जाते हैं तो अभी जैसे हम हर्ट पढ़ रहे हैं तो हर्ट का हम एक से क्षेन भी नहीं चोड़ेंगे कि मतलब क्षेन आया और नहीं लग पाए तो हम लोग बोस्ति करेंगे और रटे के भी नहीं लोग रटेंगे भी नहीं देख लीजेगा आप जैसे इस चैप्टर को समाप्त करोंगे आपको लगेगा अच्छा हर्ट ऐसे बढ़ा जाता है हां तो बिल्कुल आप एकदम तयार रहें आप लोग एकदम टेंशन नहीं लेना है कि हां कैसे पढ़ाई करने है ठीक चलिए रे देखे नेक्स हम लोग देखेंगे हमने कहा कि सर्कुलेशन इंकम्प्ली डबल कर लुएशन और कम्प्ली डबल कर सब्साट दो तरीके का होता है अ Amphibians and Reptiles में Amphibians and Reptiles में होता है और यह Complete Double Circulation पाया दाता है Birds और Mammals Birds और Mammals इतनी बात आप पहले समझे In Complete Double Circulation या Mixed अब actually होता क्या है पहले आप समझने की कोसिस करिएगा थोड़ा सा अब अगर मैं Amphibian की बात करूँ और Reptiles की बात करूँ तो ऐसा माना जाता है कि इनका हर्ड 3-Chamberd होता है Actually आप यहाँ पर ध्यान देजे Amphibian का हर्ड 3-Chamberd होता है किता होता है? 3-Chamberd होता है मतलब 2 आरिकल और 1 वेंट्रिकल ठीक? 2 आरिकल और 1 वेंट्रिकल और Reptiles का हर्ड मान के चलिएगा 3-Chamberd माना जाता है लिख लिजिएगा क्योंकि आपको देखे अगर advanced तरीके से पूछा तब तो यही आएगा 3-Chamberd होता है और अगर एक बहुत generalized तरीके से पूछेगा तो 3-Chamberd ही मान के चलते हैं इतनी बात याद रखेगा advanced तरीके से हम अभी आपको बता रहे है reptiles का 3-Chamberd होता है जैसे अब आपको कि 3-Chamberd होता है का मतलब क्या हुआ 2 auricle हो गया और 1-Chamberd हो गया 1-Chamberd होता है दो नहीं होता है दो नहीं होता है incomplete होता है दूसरा वाला अब कैसे हम इसको देखेंगे अब इसको ध्यान से समझेगा जैसे fishes का amphibian के अगर हम बात करें तो एक मैं amphibian का hurt बना रही हूँ आप tension ने लेना कि हर्ट ऐसा होता है क्या नहीं बस आप समझने की कोसिस करना यह है एक amphibian का hurt amphibian के hurt में क्या है यह right arical है और यह left arical है दो arical हो गया लेकिन ventricle A कही होता है अब आप कोगे कि इसमें तो फिर क्या हुआ तो यहाँ पे क्या होता है यहाँ से right arical में deoxygenated blood आता है और left arical में oxygenated blood आता है हम लोगों में भी ऐसे ही होता है हमारे right arical में पूरी body parts से deoxygenated blood आता है और left arical में lung से blood आता है oxygenated आगे हम देखेंगे लेकिन यह अशुद्ध रक्त है और यह शुद्ध रक्त है दोनों की mixing एक इसमें होती है किसमें होती है तो इसको थोड़ा समय बढ़ा भी दे रहे हूँ देखे दोनों की mixing यहाँ पे होती है किसमें deoxygenated और oxygenated blood की mixing ventricle में होती है अब आपको यहाँ पे देखें यहाँ पे क्या होता है oxygenated और deoxygenated blood की mixing कहा होती है ventricle में होती है अब ventricle से blood जाता है कहाँ पे body parts को जाता है यहाँ से blood किसको जाता है Body Parts तो जाता है, किसके सहारे ओड़ा के सहारे, तो कैसा Blood जा रहा है? Mixed Blood जा रहा है तो Body Part को Mixed Blood मिल रहा है, इसलिए इसको हम इन, देखे, Double Circulation तो है, Double Circulation तो है, यह क्योंकि हमना कहा था, Double Circulation का मतलू हर्ट में दो बार Blood आ रहा है लेकिन, तो देखे, हर्ट में दो बार ब्लड आ रहा है, यहां से भी आ रहा है, यहां से भी आ रहा है, तो दो बार ब्लड आ रहा है, लेकिन, ब्लड, हर्ट से ब्लड केवल एक ही बार जा रहा है, और mixed blood जा रहा है, तो इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, incomplete double circulation या mixed double circulation कहते हैं, incomplete double circulation या mixed double circulation कहते हैं, am I clear है तो ये हो गया हमारी कहानी amphibian की, ओके एक बार आप देख लीजे, amphibian का, हमने double circulation पढ़ाया था, double circulation में incomplete double circulation, mixed double circulation amphibians और reptiles में होता है और amphibian का हर्ड three chambers होता है, two auricle one ventricle होता है यहाँ पे हमने कहा कि auricle में blood कैसा आता है इधर से right auricle में deoxygenated left में oxygenated और ventricle से mixed blood जाता है ठीक है इसलिए इसको हम कहते हैं incomplete double circulation तो यह कहानी हमारी होगी किसकी amphibians की आते हैं हम थोड़ा सा reptiles के बारे में देखते हैं देखे रेप्टाइल में भी कुछ ऐसे ही होता है और यह question पता है आपको यह advance तरीके से जो लोग पढ़े होंगे न वो TGT में यह question पूछा गया था अभी मैं आपको बताऊंगी कि क्या पूछा गया था TGT में तो देखे रेप्टाइल में दो आरिकल है ठीक है यहां पर मैंने लिखा दो आरिकल राइट आरिकल लेफ्ट आरिकल आपको पता है राइट आरिकल में deoxygenated blood और लेफ्ट आरिकल में कैसा बलड आता है oxygenator ventricle में अब ये chamber बनना शुरू होता है ये septum बनना शुरू होता है क्योंकि आरिकल में septum है तो ये inter auricular septum कहलाता है लेकिन ventricle complete septum नहीं होता यहाँ पे complete septum नहीं होता ventricle में तो हम कहते हैं कि ventricle one and half मानके चलते हैं इसको क्या कहते हैं one and half तो ये septum incomplete होता है तो interventricular septum कैसा है यहाँ पे interventricular septum incomplete कैसा है incomplete है मतलब पूरा नहीं बना है अब एक बात समझे फिर वही कहानी है यहाँ पे deoxygenated blood और यहाँ पे oxygenated blood आएगा दोनों की mixing होगी और यहां से जब ओटा के सहारे blood जाएगा तो कैसा blood जाएगा sorry कैसा blood जाएगा mixed blood जाएगा body parts को mixed blood जाएगा तो यह भी incomplete ही है बस फरक यहाँ पे यहाँ पे septum बनना शुरू गया अब TGT में TGT में ध्यान दिजेगा TGT या PGT मुझे याद नहीं आ रहा लेकिन इसी साल TGT में यह question पुछा गया था lizard का ठीक है lizard का lizard का lizard में यह question आया था कि बताए lizard क्या है बाई reptile है तो दिया था interventricular septum incomplete in तो उसमें आपको दिया था birds दिया था mammals दिया था और भी एक option दिया था mammal का ही और एक दिया था lizard तो आपको याद रखना है reptiles में यह interventricular septum क्या होता है incomplete होता है am I clear ठीक है यह question दिया गया था अब आते हम लोग तो यहां तक हमें बात तो समझ में आ चुकी है कि बताइए आ चुकी है ना यह बात समझ में देखिए एक बार देख लीजे आप लोग इसको अभी हम लोग इनकंप्लीट डबल सर्कुलेशन मिक्स्ट सर्कुलेशन एमफीबियन और रेप्टाइल में है क्यों इसको मिक्ष्ट कहेंगे क्यों डबल कहेंगे यह मैंने आपको बता दिया एक बार इस डाइग्राम को देख लीजे दोनों के डाइग्राम हो गया है समझ में आ गया सबको अब आते हैं हम लोग देखिए ध्यान से देखिए अब आते हैं हम लोग कंप्लीट डबल सर्कुलेशन पर बर्ड और मैमल में होता है कंप्लीट डबल सर्कुलेशन आगे चलें यहां तक तो हो गया चीजें बर्ड और मैमल में होता है कंप डबल सर्कुलेशन तो इसको हम यहां से देखते हैं और देखने की कोशिश करते हैं कि इसमें क्या है तो अब चलिए देखिए हम इसको ऐसे लिख दे रहे हैं बर्ड्स और मैमल्स में यहां पर लिखने की कोशिश करते हैं तो अब हम आते हैं कम्प्लीट डबल सर्कुलेशन हमने कहा था complete double circulation कहा होता है birds में और mammals birds और mammals में होता है birds और mammals में होता है अब याद रखिएगा कि इन में four chambered hurt होता है इन दोनों में कैसा chambered hurt होता है four chambered hurt होता है इन दोनों में कैसा hurt होता है 4-chambered hurt होता है और 4-chambered hurt मतलब 2 auricle और 2 ventricle and there is no mixing of no mixing of deoxygenated blood and oxygenated blood यहाँ पे oxygenated और deoxygenated blood की mixing नहीं होती कैसे होता है इसको थोड़ा सा देखते हैं देखे मेरा diagram section तो बहुत अच्छा नहीं है लेकिन हमें अभी diagram बना के master नहीं बनना है हमें बस जरूरत की चीजें पढ़नी है ठीक है दिखे मैं यहाँ पे बना रही हूँ एक hurt ठीक समझे मैं bird और mammal का hurt बनाने की कोसिज कर रही हूँ और आप देखना यह माल लिजे मैंने बना दिया एक एकदम ध्यान से समझना है आपको ठीक है यह है एक hurt अब आपको बस ध्यान देना है जो मैं आपको बताने वाली है एकदम प्लीज अब क्या है यहाँ पर देखे यह है हमारा right aricle यह है हमारा left aricle और यह हमारा right ventricle और यह हमारा left ventricle right aricle में आता है कैसा blood deoxygenated blood और left aricle में आता है कैसा blood oxygenated blood फिर right ventricle में यह deoxygenated blood नीचे आ जाता है तो यह deoxygenated blood नीचे आ गया left ventricle में भी यह नीचे आ गया तो यहाँ पे oxygenated blood है तो क्या deoxygenated और oxygenated blood की mixing हो रही है नहीं हो रही है नहीं हो रही है ना दोनों क्योंकि यहाँ पे यह जो interventricular septum है यह कौन सा सेप्टम है बताईए यह देखे ध्यान से देखिएगा यह कौन सा अभी मैं हर्ट की अनॉटमी पढ़ाऊंगी तो भी बताऊंगी यह जो है उपर वाला जो आरिकल को सेपरेट किया है दोनों एट्रिया को सेपरेट केर कर रहा है उसको हम कहते हैं इंटर एट्रि सेप्टम ठीक और जो दोनों वेंट्रिकल को सेपरेट कर रहा है इसको हम कहेंगे इंटर वेंट्रिक्यूलर इंटर वेंट्रिक्यूलर सेप्टम ठीक इंटर वेंट्रिकूलर सेप्टम यहां तक बात समझ में आ गई अब यहां पर देखिए ऑक्सीजी डियोक्सीजिनेट इस चैंबर में है राइट वाले चैंबर में शुद्रक्त लेफ्ट वाले चैंबर में है तो याद रखेगा शुद्रक्त हमारा कहां पे है लेफ्ट वाले चैंबर में है और अब क्या होता है यह बताइए यहां से राइट वाले चैंबर से शुद्रक्त जाता है ध्यान को जाता है इसको जाता है लंक्स को जाता है तो फेफडों को कैसा बलड़ जाता है अशुद्ध बलड़ जाता है ये बात याद रखिएगा और इस वाले चैंबर से इस वाले चैंबर से देखिए ध्यान से समझेगा ध्यान से प्लीज फुली एटेंटिव रहना है आपको इ इस वाले चैमबर से मैं दूसरे कलर से बना रही हूं इससे लेफ्ट वाले चैमबर से यहां से एक बड़ी ओर्टा निकलती है और ऐसे नीचे की तरफ आती है इसको हम लोग केते हैं इस ओर्टा को हम लोग केते हैं अभी मैं पूरा बना दूंगी टेंशन ने लिजे यह mixing of blood ठीक ये light आप देखिए यहां से आप ध्यान से समझिएगा आप इस बात को समझने की कोशिस करिए अभी कोई confusion नहीं होना चाहिए हमने कहा कि यहां से blood कहां से आया है पूरे body parts को आया है ठीक पूरे body parts deoxygenated blood आया है right article में लेकिन ये किसको लेके जाता है ये आगे चलके धेर सारी artery में divide हो जाता है ये बड़ी artery है ठीक है ये बड़ी artery है फिर ये धेर सारी छोटी छोटी artery में divide हो जाता है और ये छोटी छोटी artery में divide होने के बाद पूरी की पूरी body parts को blood देती है ये ओटा पूरी की पूरी body parts को यहां से blood मिलता है ठीक अब आप समझिए कि body part से blood कहां पे आया right article में और body part को blood कहां से गया left venticle से तो इसे cross से याद रख लेना ठीक और देखिए left वाले में इस वाले chamber में left article में ठीक है कहां से blood आ रहा है lungs से आ रहा है lungs से oxygenated blood आ रहा है लेकिन lungs को जा कहां से रहा है right ventricle से तो cross याद रखना आपको दो जगें से blood आ रहा है और दोनों जगें से फिर जो है दोनों जगें को blood अलग-अलग blood जा रहा है mixing नहीं हो रही है ठीक है तो आगे हम लोग इसको देखेंगे तो आप कह सकते हो कि देखें बॉड़ी पार्ट से related कौन-कौन है बॉड़ी पार्ट से related कौन-कौन है तो आप यहां पे लिख लो बॉड़ी पार्ट मतलब पूरी बॉड़ी पार्ट से बॉड़ी पार्ट से ब्लड कहां से आया कहां किस में आया राइट आरिकल में और बॉड़ी पार्ट को ब्लड कहां से गया लेफ्ट वेंटर किल क्रॉस से याद रख ले ना ठीक और अगर मैं लंग्स की बात करूं तो आपको गे लंग्स से ब्लड कहां पे आया तो आपक इस तरीके का जो ब्लड है इस तरीके का जो circulation है वो कैसा circulation कहलाता है double circulation कहलाता है complete double circulation कहलाता है और यह बर्ड और मैमल में पाया जाता है किसमें पाया जाता है? बर्ड और मैमल में. अब मैं आपको एक थोड़ा सा डिटेल बात लेके जाओ. आप कोईगे फिर बर्ड और मैमल के हर्ट में कहीं कुछ अंतर है क्या? दोनों का हर्ट लगभक सेम है. चार चेमबर्ड है, दो आरिकल दो वेंट्रिकल है, कोई भी अक् absent होता है, मैंने starting में यह आपको बदा है, तो आप कोगे कि क्या कोई difference है क्या bird और mammal के heart में, तो एक छोटा सा difference है, उसको आप जरूर note कर लिजेगा, बस copy में लिख लेजिए, कि देखे, mammal के heart में, mammal के heart में, जब यह ओर्टा यहां से निकलती है, यहां से निकलती है यह ओर्टा, left ventricle से, यह सबसे बड़ी artery को ओर्टा कहते हैं, और यह systemic ओर्टा ही सबसे बड़ी artery होती है, तो यह left turn लेती है, ऐसे left side घूम जाती है, left side में, लेकिन bird के heart में, यही थोड़ा सा इसे right side में turn होके, फिर artery में divide होती है, बस यही अंतर होता है, mammal और bird के heart में, बाकी structure, anatomy, same होता है, mammal और bird के heart का anatomy क्या होता है, same होता है, इतनी बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत है किशी को, कोई भी चीज की बताए, कोई परेशानी तो नहीं होनी चाहिए आप लोगों को, इतनी बात समझ में आ आप से पूछता है कि, बताए, आप आरिकल और वेंट्रिकल देखिए, और पूछता है, बताए, किसकी वाल, किसकी भिति, किसकी दिवार सबसे ज़्यादा थिक होनी चाहिए, थिक किसकी वाल सबसे ज़्यादा थिक होती है, और किसकी वाल सबसे ज़्यादा थिन होती है, तो आपको मैं एक बात बता दूँ कि अब इसको देख लिए डाइग्राम बना लिजे स्क्रीन शॉट ले लिजे आप लोग हम अलाओ कर देंगे स्क्रीन शॉट अभी फिलहाल के लिए अगर आज ना हो पाए तो आप लोग अभी बनाते चलिए वीडियो को पॉस करिए और यह चीज बना लिजे ठीक आए आगे चलते हैं लोग देखे अब जो बात समझ में आने चाहिए आपको वो यह है कि थिकनेस ओफ वाल कभी-कभी पूझता है थिकनेस ओफ वाल तो इसको आपको पता होना चाहिए कि सबसे थिनर वाल किसकी होती है और सबसे थिकेस्ट वाल किसकी होती है तो आप कोगे कि क्योंकि देखे क्योंकि हम कहेंगे यह जो आरिकल है भाया आरिकल को जादा लोड नहीं होता है क्योंकि आरिकल में ब्लड आता है और यहां से ब्लड केवल नीचे पंप होना है कहां पे नीचे पंप होना है वेंटरिकल में तो इस पे जादा तो दिखे हम कहेंगे कि भाई आरिकल की जो वॉल है सबसे पतली होती है क्योंकि इस पर ज्यादा प्रेशन नहीं होता फिर कहेंगे कि अच्छा वेंट्रिकल की वॉल थिक है तो कौन से वेंट्रिकल की वॉल ज्यादा थिक होती है तो आप कोगे कि जो लेफ्ट वेंट्रिकल है क्योंकि left ventricle समझें left ventricle पे भार जादा है भार जादा है मतलब इसको पूरे body parts को blood pump करना रहता है तो इसकी wall सबसे thickest होती है और इसकी wall इससे कम thick होती है तो अब देखी मतलब left ventricle की wall सबसे ज्यादा thickest होती है तो आप कोगे यहाँ पे कि अगर हम wall thickness की बात करें वाल थिकनेस की बात करें तो आप कोगे की सबसे थीनर वाल या सबसे थीनेस्ट आप कोगे थीनेस्ट सबसे थीनेस्ट वाल जो होती है वो होती है किसकी आरिकल की किसकी आरिकल की दोनों आरिकल की अगर हम बात करें ओके और उसके बाद थीकर वाल किसकी होती है 20 की क्योंकि इसमें भार सबसे जादा है क्योंकि इसको पूरे बॉड़ी पार्ट को ब्लड पॉम्प करना होता है यह हो गया है ना तो यहां तक अब हमें बात समझ में आ चुकी है अब चलिए देखे आपसे अगला कुश्चन कैसे पूछा जाता है अब अगला कुश्चन दो तरीके से पूछा जाता है एक होता है अब हमने हर्ट देखा हर्ट को हम दूसरे तरीके से कह सकते हैं कि यहां पर हमें दिख रहा है दो तरीके के चैमबर एक तो हमें दिख रहे ह राइट चैम्बर्स कैसे चैम्बर्स राइट चैम्बर्स तो आप कोगे कि राइट चैम्बर क्या है तो आप कोगे राइट साइड वाले चैम्बर में राइट आरिकल है और राइट वेंट्रिकल है है ना राइट आरिकल और राइट वेंट्रिकल है ठीक है राइट आरिकल ह और right ventricle है और फिर आपको के left chamber दूसरा क्या है left chambers और left chambers में क्या है left arical है और left ventricle है अब एक बात आपको समझना है कि right chamber में only deoxygenated blood है right side में deoxygenated blood है और left side में कैसा blood है oxygenated blood कैसा blood है oxygenated blood है ठीक है एक बात समझेगा आप जैसे अभी हमने देखा था देखिए right side में कैसा blood है बताईए केवल deoxygenated blood है ना देखिए right side में केवल deoxygenated blood है और left side में केवल oxygenated blood है तो अब हमें एक बात समझ में आ रही है कि right side वाला जो chamber है, pumps, किसको blood pump करता है, pumps blood to, लिख लिजे, pumps blood to lungs, किसको blood pump करता है यह, यहां से blood किसको जाता है, lungs को जाता है, right ventricle से blood किसको जाता है, lungs को, इसलिए इसको हम pulmonary chamber कहते हैं, क्या कहते हैं, pulmonary chamber, अब आप confused नहीं होना क्या कहते हैं pulmonary chamber कहते है ठीक दूसरी pulmonary मतलब pulmon का मतलब होता है lungs pulmon मतलब lungs देखे left chambers में कौन-कौन है oxygenated blood तो oxygenated blood किसको pump होता है pumps ठीक है blood to whole body parts whole body parts अब एक बात मैं आपका बता दू body parts से एक term related होता है जिसका नाम दिया जाता है systemic जैसे जैसे लंक से related term को क्या कहते है pulmon कहते है ठीक है और liver से related term को hypatic कहते हैं क्योंकि liver का दूसरा नाम hepatic है hyper है head से related term को cephalic कहते हैं ठीक और इसी तरीके से आपका diaphragm से जो एक term related होता है उसको phrenic कहते हैं phrenic ठीक है तो बहुत सारी ऐसी चीज़ है तो term तो systemic मतलब आ गया जहां पे भी systemic artery है systemic vein है systemic circulation है वो body part से related होता है तो body part से related term को क्या कहते है systemic और आपको पता है यह blood pump किसको कर रहा है whole body parts को इसलिए इसको हम कहते हैं systemic circulation तो हमारे पास दो तरीके के chambers हो गए आप से अब question में देखे एक बार यही question पूछा गया था कि बताईए systemic chamber मैं से question दिया हुआ था देखिए मैं question बता भी दे रहे हूं कहां question था यह आपके किसी biological exam टिश्टी पिश्टी या जी आइसी में ही कोई question पूछा गया था मैं देख रहे थी कि दिया था systemic circulation systemic circulation या systemic chamber दिया था systemic chamber दिया था systemic chamber तो option था only oxygenated blood only oxygenated blood दूसरा option था only oxygenated blood ठीक है फिर दिया था तीसरा option था left side of chamber ठीक है A, या 1 दिया था, A and B, ऐसे करके, 2nd था, B and C, 3rd था ऐसे, A, B, C, ठीक है, और उसके बाद था, 4 था, A and C, ऐसे करके, तो अब आप बताइए कि क्या systemic chamber किसको कहेंगे हम, systemic chamber किसको कहेंगे, तो हमारा, ये भी सई हो जाएगा, इसमें केवल oxygenated blood होता है, systemic chamber में कैसे blood होते हैं, केवल oxygenated blood होता है, और दूसरी बात हम क्या कहेंगे, left side वाले chamber को हम systemic chamber कहते हैं, क्योंकि यहाँ से blood body part को जाता है, right side वाले chamber को हम लोग pulmonary chamber कहते हैं, क्योंकि यहां से blood पूरे के पूरे मतलब blood किसको जाता है? lungs को जाता है तो इस तरीके से आप कोगे A and C सही है क्या सही है? A and C सही है इसी तरीके से आप से pulmonary chamber भी पूछ दिया तो pulmonary chamber में आप कोगे B and D सही है only deoxygenated blood और right side के chamber को pulmonary chamber कहेंगे clear? यहां तक बात समझ में आ गई है आगे चले हम तो अब देखी अब दूसरा यह तो था systemic यह चैमबर था अगर इसी तरीके से आप से circulation पूछ दिया ठीक है? अब देखे circulation तो हम कहेंगे circulation दो तरीके का होता है एक है आप कोगे एक है pulmonary circulation एक टाइब के circulation को हम कहते है pulmonary circulation और दूसरे टाइब के circulation को कहते है systemic circulation systemic circulation ओके आप जड़ा ध्यान से समझना है इस बात pulmonary circulation और systemic circulation में अंतर गया pulmonary मतलब lung से related chamber कौन कौन से है तो आप कोगे lung से blood किसमे आया है तो आप कोगे left आरिकल तो left आरिकल और lungs को blood किसमे किस से गया है right ventricle से ठीक अब मैं यहाँ पर दिखाऊंग आपको यह देखे lung से blood किसमे आया है left आरिकल में और lungs को blood किस से गया है right ventricle में तो इन दोनों को मिला के हम कहेंगे pulmonary circulation से related है lungs के circulation से related कौन कौन है तो यह हो गया आपका left आरिकल और right ventricle इसी तरीके से systemic circulation में body parts से blood किसमे आया है तो आपको होगे right आरिकल में और body parts को blood किस से गया है left ventricle से तो यह cross जैसा हो जाएगा वहाँ पर अलग था chamber हम अलग पढ़ रहे थे circulation अलग है ठीक है अब देखिए pulmonary circulation को हम क्योंकि यह pulmonary circulation also called as lesser circulation इसको हम क्या केते हैं lesser circulation कभी कभी lesser circulation lesser मतलब कम केवाल यह lung से आना जाना है lung से मतलब है लेकिन systemic circulation also called as इसको हम और क्या केते हैं greater circulation के थे कैसा? Greater Circulation अब इसका मतलब क्या है? L LACER CIRCULATION और Greater CIRCULATION का मतलब क्या है? देखे Greater मतलब पूरी Body Part मतलब Amount में Bulk में पूरी Body Part से Blood आना और पूरी Body Part को Blood जाना यहां से होता है इसलिये इसको हम Greater Circulation कहते हैं और यहां तो लंग से आना, लंग को जाना, इसलिए इसको हम laser circulation कहते हैं यहां तक बात समझ में आ चुकी है किसी को कोई problem नहीं होनी चाहिए, यह चीज आज आप समझ लेजिए, ठीक है, तो अभी हम लोगोंने जित्ती भी चीज़ें पड़ी हैं, उसमें कोई problem नहीं है, अब हम आगे चलते हैं, थोड़ा सा, ध्यान से समझते हैं इतनी चीज़ें अभी हमें समझ में आ गई हैं, अब हम लोग थोड़ा सा आगे देखते हैं, hurt के बारे में हर्ट के बारे में देखते हैं अब देखिए, अब हम hurt की बारे में दिहान से समझेंगे अभी तक हम chamber number के बारे में बढ़ रहे थे अब हम कहेंगे हमारा hurt कैसा है तो पहली चीज तो आप जान जाएगे कि जो हमारा hurt का size है इसका जो size है इसका color ठीक है इसका weight इतनी चीज़ और इसका location चार चीज़े हमें जानना है Size, Color, Weight और Location अगर हम Size की बात करें तो देखें पहली चीज़ तो हम पहले Size की बात कर लेते हैं तो इसकी जो Size है न वो बंद मुठी के जैसे होती है किसकी? Fist Fist कहते है आप इसको Fist मतलब बंद मुठी ये देखें बंद मुठी के जैसा हमारा हर्ट का Size है इसका Shape आपको ऐसे ही दीखेगा इसके बाद अगर मैं इसके Color के बारे में बात करूँ तो इसका Color जनरली Pinkies होता है कैसा होता है Pinkies और इसका Weight की बात करूँ तो Male और Female में इसका Weight थोड़ा सा वैरी करता है Male में जनरली 280 ग्रामस से लेके 340 ग्रामस तक होता है और Female में 240 ग्रामस से लेके 280 या 70 ग्रामस तक होता है तो इसका Weight थोड़ा सा वैरी करता है Male और Female अब आते हम इसकी थोड़ा सा और भी इसकी Size के बारे में अगर हम बात करें तो इसका जो Apex होता है Heart को जो आप उपर से देखेंगे तो इसका Apex कैसा होता है थोड़ा सा Pointed होता है जैसे मैं कह रही हूँ Apex थोड़ा सा ऐसे Pointed होता है ठीक और Base इसका थोड़ा सा Broad होता है इसका Base कैसा होता है Broad होता है Apex Pointed है और Base कैसा है broad है, clear, यहां तक कोई चीज दिक्कत नहीं होने चाहिए, आगे आए हम, अब हम आते हैं इसके location के बारे में बात करते हैं, तो देखे हर्ट की जो location होती है, वो होती है, located in, लिख लिजेगा, located in medistinum, या फिर chest cavity, chest cavity, medistinal cavity या, chest cavity, अब आप कोगे कि इसका मतलब क्या है, तो देखें, जैसे, यह हर्ट और एक और चीज लिख लिजेगा, two third part, two third part जो इसका होता है, towards left side, body के left side में होता है, इसका, लगभग two third part, located in medistinum, our chest cavity, in cardiac notch, in cardiac notch, लिख लिजेगा, cardiac notch, अभी मैं मतलब भी बताऊंगी, और cardiac notch क्या होता है, this is the depression, depression in left lung, left lung का depression को cardiac notch कहते हैं, अब देखिए, अब इसको बस इतना लिखने के बाद आप समझेगा, जैसे देखिए क्या होता है, ये है हमारा, ये है हमारा trachea, ठीक है, और trachea ये हमारा, इस तरह के से divide हो जाता है, आगे जिसको हम air pipe कहते हैं, और ये हमारा right lung होता है, ठीक, और ये हमारा left lung, लेकिन left lung जो है, left lung में ऐसे छोटा सा एक depression होता है, इस depression को कहते हैं, cardiac notch, और देखिए, ध्यान से, ये है हमारा right lung, और ये है left lung, फेफणों की बात करें, दोनों फेफणों के बीच में ये जो जगह है, इसी को कहते हैं medistinum, क्या कहते हैं, medistinum, chest cavity, medistinum या chest cavity, ओके, chest cavity, अब इसी chest cavity में, ये जो हमारा left lung है, जो हमारा left lung है, इसमें एक छोटा सा ऐसे depression है, गढ़्धा है, इसी गढ़्धे में hurt ऐसे fit होता है, अब आप कहोगे, कि ये hurt का जो लगबग, दो से दो third part होता है, two third part, वो left side, left side होता है, left lung के depression में, तो इस तरीके से हम कहेंगे, हमारा hurt, दो chest cavity के बीच में, towards the left side, in the depression of left lung, that is the cardiac notch के अंदर पाया जाता है, तो ये हमारे hurt की location है, Okay, located in medistinum, or chest cavity in cardiac notch, इतनी बात समझ में आ गई है, तो ये हमारे hurt का location है, ठीक, अब देखिए, हमारा जो hurt होता है, उसमें membranes होती है, क्या होता है, Membranes, तो देखिए, अगर मैं hurt की बात करूँ, तो देखिए, अगर जो हमारा hurt है, ध्यान समझेगा, hurt की membrane, कोई भी है, जिसे hurt मालेजी ये है, तो इसके पास इसको surround किये है, कोई एक membrane होगी, अब एक membrane, एक membrane, बाहर वाली membrane, अलग होती है, और अंदर वाली membrane, अलग है, ठीक है, उसको क्या करता, hurt की membrane को कहते है, called as pericardium, peri का मतलब होता है, बाहर या surround करना, cardium मतलब hurt, pericardium, pericardium किसकी membrane है, hurt की membrane है, और pericardium दो होता है, ठीक है, outer pericardium, outer pericardium, okay, बाहर, एक बाहर, और एक inner pericardium, inner pericardium, तो outer और inner हो गया, अब याद रखना, generally जो भी जितने भी हमारे visceral organ होते हैं, वो double membrane से surround होते हैं, जो बाहर का होता है, उसको हम parietal कहते हैं, और जो अंदर होता है, उसको हम visceral कहते हैं, तो outer pericardial कैसा है, parietal है, parietal, ठीक है, parietal pericardium है, और inner जो होता है, visceral pericardium है, क्या कहते हैं, visceral pericardium है, ओके, अब इन दोनों के बीच में एक space होता है, होता है, ना जैसे heart हमारा ये double membrane से surround है, तो इनके बीच में एक space है, इस space को हम लोग कहते हैं, pericardial space, क्या नाम देते हैं, pericardial space कहते हैं, pericardial space कहते हैं, और इस space में कुछ fluid भरा रहता है, क्या भरा रहता है, fluid रहता है, द्रव्य होता है यहां पे, और उस fluid को कहते हैं, पेरि-कार्डियल fluid, क्या कहते हैं, pericardial fluid कहते हैं, और इस fluid का काम क्या है, तो इसका function होता है, किसी भी चीज का, जैसे हमारे brain के अंदर fluids भरे हुए हैं, तो क्या है, हमारे brain के अंदर fluid है, तो वो किसी भी तरीके से की चोट को बचाएगा, membranes के बीच में frictions को बचाता है, और lubrication प्रवाइट करता है, क्या करता है, लुब्रिकेशन प्रवाइट करता है, तो यह तो इसका क्या है, इसका काम क्या है, प्रिवेंट्स मतलब रोकता है, प्रिवेंट्स, फ्रिक्शन, घरसन, फ्रिक्शन का मतलब घरसन, फ्रिक्शन बिट्वीन मेंब्रेन्स, दो मेंब्रेन के बीच में घरसन ना होने पाए, फ्रिक्शन ना होने पाए, उसको रोकता है, शौक एबजॉर्बेंस का काम करता है शौक एबजॉर्बिंस अब आपको कि शौक एबजॉर्बिंस किया है मैं चोट लग गई तो यहाँ पे अब भाई चोट लगी तो बीच में फ्ल्यूड भरा हुआ है तब तो हर्ट को चोट लगने से बच जाएगी ना तो शौक एबजॉर्बिंस का काम करता है और प्रवा हर्ट की मिंब्रेन है इसको पेरिकार्डियम कहते हैं आउटर पेरिकार्डियम ठीक है और आउटर पेरिकार्डियम इनर पेरिकार्डियम क्या है प्राइटल इनर क्या है विसरल इस पेस को कहेंगे पेरिकार्डियल स्पेस और फिर जो है ना पेरिकार्डियल स्पेस के बी दिल है, ठीक, ऐसे हमने बना दिया दिल, ठीक है, अब ये जो वारा हर्ट है, हर्ट में ऐसे हमारे पास क्या है, दो मेंब्रेन बनाया था हमने, एक बाहर की मेंब्रेन है, और एक अंदर की मेंब्रेन है, लेकिन आगे चलके ये अंदर वाली जो मेंब्रेन है, वो वाल में ड दिवार, मेंब्रेन तो उसका बैग लाइक इस्ट्रक्चर है, जिसमें हर्ट भरा हुआ है, मेंब्रेन ठीक है, और अब आते हम इसी को ये जो अंदर वाली मेंब्रेन है, विसरल पेरी कार्डियम, यही फिर तीन वाल में डिवाइड हो जाता है, तो अब इसकी जो है ना, व हर्ट इतना प्रोटेक्टेड है, आपको समझ में आना चाहिए कि इसी लिए दिल जो हैना कितथा प्रोटेक्टेड होता है, ठीक, कौन सी सबसे बाहर? आउटर, वाल, ओके, फिर मिडिल वाल, ओके वाल, और फिर इनर वाल, इनर वाल, तो अब क्या है? ये जो आउटर वा है हमारा इसको कहते हैं E-P-Cardium क्या कहते है E-P-Cardium जो Middle Wall है इसको कहते हैं Myocardium और जो Inner Wall है इसको कहते हैं Endocardium इंडो-Cardium इत्ती बात समझ में आ गई E-P-Cardium, Myocardium और Endocardium आप देखिए इसमें क्या है सबसे बड़ी चीज यह क्या करता है protection प्रवाइड करता है सबसे बाहर वाला तो protection प्रवाइड ही करेगा और किसका बना हुआ है तो यह बना हुआ होता है E-P-Thilial Tissue का किसका E-P-Thilial Tissues का बना होता है E-P-Thilial Tissues इसमें पाये जाते हैं यह चीज याद रखना है ओके अब यहाँ पर देखिए ध्यान दीजेगा inner wall जो है endocardium इसमें endothilium पाये जाता है मां हम तिशू पढ़ाएंगे तो बदाएंगे endothilium क्या है mesothilium क्या है ठीक है और connective tissue generally यहाँ पर connective tissues पाये जाते हैं इतनी बात याद रखना सैयोजी उतक जिसको कहते हो आप क्या कहते हो सैयोजी उतक कहते हो लेकिन important है middle wall कौन सी wall है middle wall यह सबसे thickest होती है यह क्या होती है सबसे thickest होती है और यहाँ पर पाया जाता है cardiac muscles क्या पाया जाता है cardiac muscles क्योंकि देखिए muscles मतलब जो manspacia है hurt की muscle की study को myology कहते है इसलिए इसका myo नाम पढ़ा है muscles की study को क्या कहते है myology या सार्कोलोजी इसलिए myo term यहाँ पर बढ़ा हुआ है ठीक है तो जो cardiac muscle है इसको हम और क्या कहते है hurt muscle क्या कहते है hurt muscle अब बात को समझेगा आप कि जो हमारा cardiac muscle होता है यह इसके बारे में सबसे खास बात यह है कि आपको पता होगा कि हमारे पास तीन तरीके की muscles होती है पहले हम muscle के बारे में थोड़ा सा समझें कित्ती तरीके की muscle होती है तीन तरीके की muscle हो आप केते हो एक एक शिक ठीक है हिंदी मिनालिक पाऊंगी मैं एक शिक का मतलब जिसको आप केते हो striated muscle आगे मैं पढ़ाऊंगी muscle हो सकता है आज मेरा एक वीडियो muscle का GIC booster series में आये ठीक है जैसी booster series में या स्वारी इसमें आस्रम पद्दती वाले series चल रहा है उसमें muscle का एक वीडियो आएगा तो striated muscle और दूसरा smooth muscle ठीक है जो smooth muscle और तीसरा क्या होता है तीसरा होता है cardiac muscle तीन तरीके की muscle हमारी body में पाई जाती है ठीक है striated या इसको skeletal muscle कहते है इसे जैसे यह हमारी हड़ी है ठीक है हमारी हड़्डियों से जोड़ी होती है muscle, directly जोड़ी होती है तो इसको skeletal muscle इसे लिए कहते हैं और यह add-chick होती है add-chick मतलब जिसको हम अपनी इक्छा के अनुसार जो है control कर सकते है मुक्त जो एक्छिक muscle या voluntary muscle कहते हैं लेकिन जो smooth muscle होती है, वो हमारे visceral organ में पाई जाती है, जैसे digestive system, respiratory system, ये involumentary होती है, अनेक्छिक होती है, इसको हम अपनी इक्छा के अनुसार, हम हमारे under our willpower ये work नहीं करती, ये autonomous nervous system के under work करती है, ठीक है, और जो cardiac muscle है, ये hurt में पाई जाती है, अब जो समझने वाली बात है, वो ये है, कि जो hurt की muscle होती है, उसकी सबसे खाज बात तो ये होती है, कि structurally, structurally, ध्यान दीजेगा, structurely, मतलब structure के basis पे, ये iscrated muscle जैसी होती है, किसके जैसी? Iscrated muscle के जैसी होती है, या फिर skeletal muscle जैसी होती है, किसकी? Skeletal, iscrated का ही दूसरा नाम है skeletal muscle, तो structurally तो ये iscrated muscle, structure इसके जैसा होता है, लेकिन अगर मैं बात करूँ इसकी functionally, यह functionally कैसा होता है, तो आप याद रखना, functionally यह इसके जैसा होता है, smooth muscle, मतलब anactic, involuntary, इसको हम अपनी इक्छा अनुसार रोक नहीं सकते, क्यों जैसे हम किसी से नाराज होगे, तो क्या हम अपनी heart beat अपने से रोक लेंगे, हर्ट बीट ही रोक दिया, नहीं, नहीं, ऐसा नहीं कर सकते, तो हम functionally यह कैसी होती है, functionally smooth muscle जैसी होती है, कैसी, smooth muscle और smooth muscle को और क्या कहते हैं, involuntary muscle, क्या नाम देते हैं, involuntary muscle कहते हैं, हम muscle पढ़ाएंगे, तो बताएगे, अब देखिए, अगर आप इसका structure बना दो, heart muscle का, तो यह generally ऐसी होती है, cylindrical, ठीक, और यह branched muscle होती है, cylindrical और branch, और branching ऐसे होती है, this is the only muscle जहाँ पर branched होता है, branch, और जहाँ से branching होई है, इस यहाँ पर एक disc-like structure पाया जाता है, और इस structure को हम कहते हैं, intercalating disc, क्या कहते हैं, intercalating disc कहते हैं, तो यह है हमारा intercalating disc, disc, लिख लिजिएगा, intercalating disc, intercalating disc, और यह union nucleate, और यहाँ पर alternate light, dark, light, dark band पाया जाता है, इस लिए यह इसके जैसी होती है, created में यह होता है, alternate light and dark band होता है, alternate light and dark band होता है, ठीक है, तो यह चीज है हमारा heart muscle, heart muscle हमारी branched होती है, लिख लिजिएगा, कैसी होती है, लिख लिजिए आपे, heart muscle कैसी होती है, branched होती है, ठीक है, cylindrical है, uninucleate है, लिख लिजिएगा, Uni Nucleate, एक ही Nucleate होता है, क्योंकि हम आगे जब मसल पढ़ाएंगे, तो वह पर बताएंगे, एक ऐसी भी मसल होती है, जो Multi Nucleate होती है, ठीक, और कैसी है, कैसी है, Cylindrical Branch, Uni Nucleate and Intercalating Disc पाया जाता है, यहाँ पर, क्या पाया जाता है, Intercalating Disc पाया जाता है, और यह तो मैंने ऊ कर रही हूँ, अगले lecture में हम लोग लगभग हमारा यह एक घंटे 20 मिनट का lecture हो चुका है, और आज आप लोग थोड़ा सा इसको ध्यान से पढ़िए, अगला जो हमारा वीडियो आएगा, मतलब आप टेंशन ने लीजिए, आज यह पहला lecture था, हम लोग और भी कम सकब डेर घंटे का lecture होना चाहिए, तब जाके जो है, चीज़े पकड़ में आएगी, ठीक है, तो आप इसको ध्यान से समझते रही है, अगले lecture में हम लोग हर्ट में आगे और भी चीज़े पढ़ेंगे, तो फिलहाल आज आप लोग एगदम अच्छे से इसको देखिए, और एक और चीज़े में करूंगी, जितने भी हमारे YouTube पे lectures पड़े हुए हैं, उसका मैं एक अलग से folder बना दूँगी, आप लोगों को वह भी वहाँ पे folder में provide कर दूँगी, ताकि आप उस सब चीज़ों को भी देखते रही हैं, मतलब आपकी एक अलग से तयारी भी होनी चाहिए, त पड़े हैं, उसका भी एक folder बनके, आप लोगों को वहाँ पे YouTube लेक्चर करके folder मिलेगा आपके LTK बैच वाले में, तो वहाँ पे भी वो चीज़े आप लोग दिखते रही हैं, ठीक है, तो मतलब एक अलग तरीके से भी आपकी तैयारी होनी चाहिए, अब अगले lecture में हम लोग फिर हर्ट में continue करेंगे आगे, और बहुत-बहुत आप लोग को बधाई हो, आप लोगोने हमारे admission लिया है, बहुत खुसी हो रही है आपको कि आप लोग हम से बढ़ रहे हैं, हमें पढ़ाने का मौका दिया है आपने, ठीक है, तो मैं कोसिस करूँगी कि आपको best से बेस्ट प्रवाई होचली, थैक य।